तो भाई लोग ये तो सबको ही पता होगा ना, इनको भी पता होगा, उनको भी पता होगा, आपको भी पता है, हाँ मुझे भी पता है। जो Rajasthan Royals था ना, आईपीएल 2023 की जो शुरुआत करी है जीत के साथ करी, किसके सामने करी है? सनराइजर्स हैदराबाद के सामने। और दोस्तों ऐसी वैसी जीत हासिल ना करी, मतलब एक तरफा किसको रेला, सनराइजर्स हैदराबाद को निकला, बोला बड़ा आया सूरज उगाने, हम तेरा सूरज उगने ना देंगे। और Rajasthan Royals ने एक तरफा धोया किसको, सनराइजर्स हैदराबाद के घर में, उनके घर में ही जाके उनको पीट के आया। तो Rajasthan Royals का जो कॉन्फिडेंस है ना यहाँ पे है, क्योंकि बोला था यार पिछले साल हम फाइनल में पहुंचे थे लेकिन हमको चैंपियन ना बनने दिया, तो इस बार ना गुस्सा उतरेगा क्योंकि हम चैंपियन ना बने थे। तो जबरदस्त तरीके से पहला match खेला, जीत कर यहाँ पे Rajasthan Royals आई है। वहीं पंजाब किंग्स की बात करें तो कह रहे भैया हम कौन सा हार कर आए हैं, हम भी तो जीत कर ही आए हैं। हाँ मैं मानता हूँ एक टाइम पे लग रहा था कि match इधर भी जा सकता उधर भी जा सकता, पंजाब भी जीत सकता, के के आर भी जीत सकता है, लेकिन जीता तो पंजाब ही ना, भले ही बारिश आई क्या आई, पंजाब match जीत गया ना, तो पंजाब भी यहाँ पे जीत कर ही आया। वैसे अगर हम बात करें पिछले सीजन जब इन दोनों टीमों के बीच में एक match खेला गया था ना, पता उस match में क्या हुआ था, Rajasthan Royals ने पंजाब किंग्स को धो डाला था, मतलब इनको जीतने ना दिया, बोला बड़ा आया किंग्स बनने। सिर्फ नाम रखने से किंग्स कोई किंग्स थोड़ा ना हो जाता है, हम रॉयल्स हैं, जहां जाते हैं रॉयल्स की तरह match जीतते हैं। तो भाई लोग आईपीएल 2022 के match नंबर जो 8 है ना, ये दोनों टीमें फिर से आमने सामने, एक तरफ है Rajasthan Royals, दूसरी तरफ है पंजाब किंग्स। क्या फिर दोस्तों Rajasthan Royals पिछले साल की तरह इस बार भी करेगा मैदान फतेह, या फिर पंजाब किंग्स बोलेगा भाई साहब बहुत हो गया आपका, अभी ना पलटवार करने की बारी है, मैं लूंगा पिछली हार का बदला। अगर आप ये जानना चाहते हैं ना तो भाई साहब ये जो वीडियो है ना वो आपके लिए है, आपको इस वीडियो के अंदर पता चल जाएगा कौन सी टीम जो आज का match है उसे कर सकती है अपने नाम। बस पूरी वीडियो बिना स्किप करे हुए देखनी है। इसके अलावा आप मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं, मेरे Telegram पर इस match की जो prediction होगी वो भी मिल जाएगी। इस match के क्या आईपीएल के सभी मैचों की जबरदस्त तरीके से मेरे Telegram पर prediction आ रही है। जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया वो बहुत ही फायदे में, बहुत ही मजे में है। आप सोचेंगे अच्छा ऐसा क्या तुम्हारे Telegram पे, तो मेरी मत मानो, एक बार आप डिस्क्रिप्शन में जाओ, Telegram की लिंक मिलेगी, Telegram ज्वाइन करो अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना। बस एक ही चीज का ध्यान देना, फेक से बचना है। मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बनाए हैं, तो इधर उधर और किसे ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से मेरा Telegram या जो पहला कमेंट बॉक्स है बस वहीं से मेरा Telegram ज्वाइन करें। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं जब ये दोनों टीमें हेड टू हेड इससे पहले आमने सामने आई हैं तब कौन सी टीम किस पे पड़ी है भारी। तो अभी तक इनके बीच में चौबीस match खेले गए, जिसमें से चौदह match जीता राजस्थान ने, दस match जीता पंजाब ने। यानी जो राजस्थान की टीम है ना थोड़ा सा बढ़िया परफॉर्मेंस करती है किसके, पंजाब किंग्स के ऊपर। अप्रैल के महीने में इनके बीच में ग्यारह match खेला गया, जिसमें से पांच match जीता राजस्थान ने और चार match जीता पंजाब ने। अगर हम यहाँ पे देखें अप्रैल के महीने में जो दोनों टीमों का लक होता है ना एक दूसरे के सामने बिल्कुल बराबरी का नजर आ रहा है। वेडनेसडे के दिन इनके बीच में दो match खेला गया, दोनों ही टीमों ने एक एक match अपने नाम पे किया। यानी जो वेडनेसडे का लक होता है एक दूसरे के सामने ये भी बिल्कुल एक जैसा होता है। लास्ट फाइव मुकाबले की बात करें तो Rajasthan Royals ने चार match जीता और पंजाब ने जीता बस एक।
और तेरी भाई साहब, यहाँ तो खून के आंसू रुला दिया किसने, Rajasthan Royals ने पंजाब को। यार आखिरी के पांच मैचों में चार राजस्थान जीता, बस एक match जीता पंजाब। ऐसे कौन हराता है यार, मतलब तीन दो का होता तो समझ में आता। मतलब लास्ट के कुछ मैचों में जो Rajasthan Royals की टीम है ना, वो रॉयल्स की तरह जीतती है किसके ऊपर, पंजाब किंग्स के ऊपर। और बेचारे पंजाब किंग्स वाले आते हैं किंग्स बन गए, लेकिन किंग्स तो बन ना पाते, पता नहीं क्या बन जाते, क्योंकि मैचेस ना जीत पा रहे हैं यार। पांच में से अगर चार हार गए राजस्थान के सामने, तो मतलब आप बढ़िया परफॉर्मेंस ना कर रहे। तो आज के match में क्या इतिहास को मजबूत करेगा Rajasthan Royals, एक और रॉयल्स जीत हासिल करेगा, या पंजाब बोलेगा जो आंकड़े होते हैं ना टूट जाते हैं, इस बार हम किंग्स की तरह आएंगे, match को हराएंगे। चलो एनालिसिस करते हैं, जानते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि मैं आपके लिए काफी ज्यादा मेहनत करता हूं। आपको ये भी पता मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी ना हूं, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं। सोचो अपने भाई का सपोर्ट आप ही ना करेंगे। वन सेवेंटी, एक सौ सत्तर के नीचे स्कोर बनेगा, दस match में से आठ match में टारगेट चेंज हो सकते हैं। टारगेट डिफेंड की बात करें वन एट्टी सिक्स, एक सौ छियासी प्लस स्कोर बनेगा, दस match में से आठ match में टारगेट डिफेंड हो सकते हैं। 170 से 186 के बीच में स्कोर होगा तो समझ जाना भाई साहब, अभी तो जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग जो match है आज का ना, ये थोड़ा सा हाई स्कोरिंग देखने को मिल सकता है। क्यों मिल सकता है? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है फ्लैट है। बाउंड्री लेंथ की बात करें 63 मीटर से 70 मीटर की, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ी बाउंड्री नहीं है, और जो सरफेस है फ्लैट है, बैटिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी है यहाँ की कंडीशन। तो हाई स्कोरिंग match तो देखने को तो मिलने ही वाला है ना। अगर हम यहाँ पे हेल्प की बात करें, जो तेज गेंदबाज थोड़ा सा वेरिएशन करते हैं, नकल बॉल स्लोवर का बढ़िया से इस्तेमाल करते हैं, उनको विकेट तो मिलेगा, लेकिन मे भी पिटाई तो उनकी भी होनी है। जो स्पिनर्स गेंदबाज है उनको भी एक आधा दो विकेट मिलेंगे, लेकिन पिटाई उनकी भी होनी है। इसलिए जो आज का match है ना, ये थोड़ा सा हाई स्कोरिंग देखने को मिल सकता है। अगर हम यहाँ पे बात करें पावर प्ले स्कोर के, तो 50 से 55 के बीच में देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 170 से 185 के बीच में देखने को मिल सकता है। तो इस हाई स्कोरिंग ग्राउंड में कौन सी टीम बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी और match उड़ा के ले जाएगी, चलो जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे Rajasthan Royals की। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो संजू बाबा बोलेगा ना जी ना, कोई चेंज ना करेंगे। क्यों चेंज करेंगे? जब इस टीम ने एक तरफा हैदराबाद को रौंदा तो पंजाब को भी रौंद सकता है, इसलिए कोई भी चेंज वेंज ना करेंगे। तो जो राजस्थान की बल्लेबाजी है भाई साहब काफी ज्यादा सुपर डुपर है, क्योंकि जोस बटलर और यशस्वी जायसवाल ऐसा तोड़ते हैं ना, शुरू में इतना तोड़ देते हैं कि सामने वाले कहते हैं यार हमारी कमर तो पहले ही तोड़ दी, अब इनको गेंदबाजी क्या करें। जो रही सही कसर होती है, संजू बाबा आते हैं, जोनी जोनी यस बाबा करके पीट पाट के चले जाते हैं। जरूरत पड़ने पे देवदत्त पडिक्कल कहते हैं भाई मैं भी हूं ना, मैं भी तो बढ़िया बल्लेबाजी करता हूँ। सिमरन हिटमायर भी इनके पास है तो ताबड़तोड़ फिनिश करते हैं। रियान पराग भी इस बार डोमेस्टिक में बढ़िया करके आए हैं, ये भी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं। तो जो जैसा इन्होंने अपना नाम रखा है ना हल्ला बोल, सच में वैसे ही ना जो इनके बल्लेबाज है गेंदबाजों के ऊपर ऐसा हल्ला बोलते हैं, वो कहते हैं बचाओ बचाओ बचाओ, बस ऐसे ही करते हैं, क्योंकि ये तो चौके छक्के लगाते रहते हैं। जब गेंदबाजी की बात आती है तो न्यूजीलैंड से कीबी को बुलाया, यानी ट्रेंट बोल्ट को बुलाया। वो आता है भाई साहब पहले ओवर में कहता है कि दो तीन विकेट निकाल के जाओ, तुम्हारी बस की बात नहीं है कि जो हमारे बल्लेबाजों ने रन बनाया उसको तुम चेज कर लो। इस भाई तो जैसन होल्डर भी हैं, जैसन होल्डर की बात करें तो न्यू बॉल से ये भाई साहब भी बहुत अच्छी गेंदबाजी करते हैं, जरूरत पड़ने पे ये बल्लेबाजी भी काफी ज्यादा कमाल की करते हैं होल्डर साहब। और के एम आसिफ की बात करें तो चेन्नई के खेमे से आए हैं और चेन्नई के खेमे से जो आता है थोड़ी बहुत तो पावर दिखती है। बाकी जो इनके स्पिनर्स हैं यूजी चहल, अगर चहल पहल आईपीएल में खेलें, चहल पहल मचाए ना तो मतलब समझ लो राजस्थान हार जाएगी, इसलिए चहल पहल कहते हैं नहीं राजस्थान नहीं हारेगा, इसलिए मैं सभी मैचों में ना चहल पहल मचाता हूँ। रविचंद्रन अश्विन जो एक्सपीरियंस लेके आते हैं, गेंदबाजी तो बढ़िया करते हैं, जरूरत पड़ने पे कहते हैं भैया मैं भी बल्लेबाजी कर सकता हूँ। तो यहाँ पे जो Rajasthan Royals की टीम है ना बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। बस बस पिछली बारी चूक गए थे थोड़ा सा चैंपियन बनने से, लेकिन इस बारी ना जिस तरह से शुरुआत करी है ना, ये लग रहा है कि पिछली बार चैंपियन ना बने थे उसका गुस्सा ही निकल रहा था। यहाँ पे जो राजस्थान की टीम है बल्लेबाजी गेंदबाजी काफी ज्यादा सॉलिड है, काफी ज्यादा दमदार है और इनके पास दमदार ऑलराउंडर्स भी है। दोस्तों पंजाब किंग्स की बात करें तो पंजाब बोलेगा ना जी हम तो match जीते थे फिर भी चेंज तो करेंगे। क्यों करेंगे? जब कगिसो रबाडा आ गया तो कगिसो रबाडा से पानी थोड़ी ना मिलवाएंगे, बेंच पे थोड़ी ना बिठाएंगे, कगिसो रबाडा को नाथन एलिस की जगह पे खिलाएंगे, क्योंकि कगिसो रबाडा आता है तो विकेट विकेट निकालता है। तो बस मुझे लगता है यही एक चेंज हो सकता है, या लियाम लिविंगस्टन अगर पूरी तरह से फिट होंगे तो वो भी आ सकते हैं। किसके? भनुका राजापक्सा। लेकिन भनुका ने तो पिछले match में जबरदस्त पारी खेले थे, लेकिन फिर भी मुझे लगता है लियाम अगर फिट होंगे तो भनुका की जगह पे आ सकते हैं, क्योंकि थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी तो कर लेते हैं ना अपना लियाम। तो अगर हम यहाँ पे पंजाब किंग्स की बात करें तो पहले match में जो इनकी शुरुआत थी ना वो भी धमाकेदार थी, लेकिन इतनी भी ज्यादा धमाकेदार ना था, क्योंकि शिखर धवन थोड़ा सा संभाल संभाल के खेल रहे थे। सिमरन सिंह लग रहा था कि यार जो दो तीन साल से इनकी हम बेइज्जतियां मारा करते थे ना, इस बारी सीख कर आए हैं, बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करके आए। और सिमरन सिंह ने जिस तरह से शुरुआत करी थी जबरदस्ती, लेकिन लंबी पारी ना खेल पाए। मे बी आज की match में लंबी पारी खेल पाए। और भनुका राजापक्सा भैया चाहे श्रीलंका के लिए रन बनाए ना बनाए, पीएसएल में रन बनाए या ना बनाए, लेकिन जब आईपीएल खेलेगा पता है पैसा आईपीएल में ज्यादा मिलता है, जब आईपीएल खेलेगा तो रन तो मारना है ना। तो भनुका ने ऐसा भरा ऐसा भरा पिछले match में ना, वो देखने लायक था। बाकी इनके पास जितेश शर्मा है जो कि कमाल की डोमेस्टिक में परफॉर्मेंस करके आए, बहुत अच्छे फिनिशर है। शाहरुख खान की बात करें तो शाहरुख खान भी कमाल के फिनिशर हैं, हालांकि उतना अभी इनका जलवा दिखाना है लेकिन जलवा जरूर दिखेगा। सैम करन की बात करें जरूरत पड़ने पर यह भी चौके छक्के लगाते रहते हैं और साथ में गेंदबाजी भी करवा लो न्यू बॉल से या, या डेथ में करवा लो। सिकंदर रजा की बात करें तो इनका ही राज चल रहा है भाई साहब, चाहे बल्लेबाजी की बात कर लो गेंदबाजी की बात कर लो, पिछले दो सालों में सिकंदर रजा ने जितने match जिताए होंगे ना अकेले दम पे ना, मुझे नहीं लगता किसी ने जिताए होंगे। हाँ आईपीएल पहली बार खेल रहे, पहले match में ठीक ठाक परफॉर्मेंस ही देखते हैं इस match में क्या बढ़िया परफॉर्मेंस आ पाती ना आ पाती। वहीं कगिसो रबाडा के आज आने के बाद जो इनकी गेंदबाजी है ना भाई साहब काफी ज्यादा खतरनाक दिखे, क्योंकि जहां पे कगिसो रबाडा विकेट के पीछे भागते हैं, हो सकता है इनको थोड़ा सा रन पड़ जाए, लेकिन कगिसो रबाडा हमेशा विकेट विकेट निकालते रहते हैं। और अर्शदीप सिंह भाई साहब जो रन भी नहीं देता, इनके सामने बल्लेबाज सोचते हैं कि भैया रन बनाए के बनाए, विकेट बचाए के बचाए, कुछ भी नहीं कर पाते, रन भी नहीं बना पाते, विकेट भी नहीं बचा पाते। किसके? अपने अर्शदीप के सामने जो भी बल्लेबाज होता है, जो अर्श पे होता है, सबको फर्श पे लिटा देते हैं, कहते चल निकल, बहुत आया मेरे सामने चौके छक्के मारने। और राहुल चाहर की बात करें तो ये समस्या है पंजाब किंग्स की, क्योंकि राहुल चाहर पिछले एक दो सालों से अच्छी गेंदबाजी ना कर पा रहे, इनको रन भी कूटे जाते हैं और विकेट भी नहीं निकाल पाते। हरप्रीत बरार की बात करें तो इनकी भी समस्या है, बहुत ज्यादा अच्छी ना कर रहे। अगर हम यहाँ पे पंजाब की बात करें तो बल्लेबाजी बहुत ज्यादा अच्छी है, गेंदबाजी की बात करें तो तेज गेंदबाजी वो तो कमाल की है, लेकिन बात करें अगर हम यहाँ पे स्पिनर्स गेंदबाजों की तो वो थोड़ा सा स्ट्रगल करते नजर आ रहे हैं। हाँ इनके पास तीन ऑलराउंडर्स ऐसे हैं जो अकेले दम पे ना पंजाब को match जिता सकते हैं। सबसे पहले मैं सिकंदर रजा का नाम लूंगा, दूसरे नंबर पे नाम लूंगा सैम करन का, तीसरे पे लियाम लिविंगस्टन का। मतलब ये बल्लेबाजी भी प्रॉपर करके जाएंगे और प्रॉपर चार चार ओवर गेंदबाजी भी कर सकते थे। मतलब बैलेंस देख रहे हो भाई, मतलब आठ नौ नंबर तक का बल्लेबाजी या दस नंबर तक का बल्लेबाजी और गेंदबाजी में भी सात आठ ऑप्शन दिख रहे हैं किसके, पंजाब किंग्स के पास। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स match के बिहाफ पे कंपेरिजन करें तो Rajasthan Royals ने अपने लास्ट के सिक्स match में चार match जीता, बस दो match हारा, बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है यार राजस्थान। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है वन सेवेंटी नाइन, एक सौ उन्यासी रनों का है, जो कि काफी ज्यादा जबरदस्त होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 8.51, 8.51 जो गेंदबाजी एवरेज होता है ना, हम इसे ठीक ठाक कह सकते हैं, ना बहुत ज्यादा अच्छा ना बहुत ज्यादा खराब कह सकते हैं। वहीं दोस्तों बात करें पंजाब किंग्स की तो इन्होंने भी अपने लास्ट के सिक्स match में चार match जीता, बस दो match हारे। कह रहे हैं राजस्थान हम तुमसे कम है, क्या हम भी तुम्हारे ही जैसे हैं। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है वन सेवेंटी, एक सौ सत्तर रनों का है, जो कि ठीक ठाक कह सकते हैं, बहुत ज्यादा अच्छा या खतरनाक नहीं कह सकते। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 8.56, जो कि ठीक ठाक है, ना बहुत ज्यादा अच्छा ना बहुत ज्यादा खराब। अगर हम यहाँ पे कंपेरिजन करें तो भैया रिजल्ट में दोनों टीमें बिल्कुल एक जैसी नजर आ रही हैं। बल्लेबाजी एवरेज की बात करें तो इन्ना सा, हाँ कुछ ज्यादा कम ना हो गया, हाँ इन्ना सा जो राजस्थान की टीम है ना वो पंजाब किंग्स से बेहतर नजर आ रही, लेकिन गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे जो मामला है ना भाई साहब वो बिल्कुल बराबरी का नजर आ रहा है। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के चेज और डिफेंड की बात करें एक दूसरे के सामने कौन से भाई साहब चेज करने में बेहतर है, कौन से भाई डिफेंड करने में बेहतर है, तो राजस्थान को चौदह match में चेज करने का मौका मिला, सात में कर लिया, सात में ना कर पाए। मतलब राजस्थान पंजाब के सामने एक match में चेज कर लेता है, एक match में ना कर पाता। पंजाब की बात करें तो इनको 10 match में चेज करने का मौका मिला, राजस्थान के सामने तीन में कर लिया, सात match में ना कर पाया। यानी जो पंजाब वाले हैं ना राजस्थान के सामने फिसड्डी साबित होते हैं चेज करने में। राजस्थान ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया है पंजाब के सामने 223 रन और पंजाब ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया है राजस्थान के सामने 191, एक सौ इक्यानबे रन। डिफेंड की बात करें तो राजस्थान को 10 match में डिफेंड करने का मौका मिला, सात में कर लिया, बस तीन में ना कर पाई। यानी जो राजस्थान की टीम है पंजाब के सामने मास्टर होती है डिफेंड करने में। वहीं दोस्तों पंजाब की बात करें तो इनको चौदह match में डिफेंड करने का मौका मिला, राजस्थान के सामने सात में कर लिया, सात में ना कर पाई। यानी जो पंजाब की टीम है एक match में डिफेंड कर लेती, एक match में ना कर पाती, किसके, राजस्थान के सामने। राजस्थान ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया पंजाब के सामने 158, एक सौ अट्ठावन रन और पंजाब ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया है राजस्थान के सामने 139, एक सौ उनतालीस रन। तो भाई लोग जो आईपीएल 2023 का match नंबर आठ है Rajasthan Royals versus Punjab Kings की, इसकी सारी एनालिसिस कर डाली ना? हाँ बिल्कुल कर डाले, आपको सारी चीजें समझ में भी आ ही गई होंगी। चलो अब वो जानते हैं जिसका आप कर रहे हो इंतजार, ये जो match होगा कौन सी टीम कर सकती है अपने नाम। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना, क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूं, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूं। सोचो अपने भाई का सपोर्ट अगर आप ही ना करेंगे कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी ना, कोई भी ना आएगा। और करना है अपनी बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है जो match है ना पंजाब किंग्स अपने नाम पे कर सकता है। देखो भाई लोग इसमें थोड़ा सा रिस्क है, अगर आप ले सकते हैं तो मेरे साथ आ सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जो ये match है ना पंजाब किंग्स अपने नाम पे कर सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए भाई साहब क्यों ज्वाइन करना, क्योंकि इस match की जो फाइनल prediction होगी ना वो तो मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी, और जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो तो काफी फायदे में, काफी ज्यादा मजे में। तो आप पीछे क्यों, अगर आपको भी सभी मैचों में फायदे में रहना रहना है फायदे में तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर डाले। बस एक ही चीज का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कैसे टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही, अच्छी लगी वीडियो तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले match की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.